हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है इस ब्लॉग्स में। और आज के व्लॉग में और एक टॉपिक है ib seccurityassistant के बारे में मैं थोड़ा सा शेयर करूंगा। जो आपका अभी t 2 एग्जामिनेशन होगा, इसमें किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं और आपको एग्जैक्टली एग्ज़ाम रूम में क्या करना होता है, ये चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो ऑलरेडी आईबी का एग्ज़ाम दे चुके हैं तो आपको पता होगा, तो आप लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं। और जो टोटली न्यू कैंडिडेट हैं जिनका ये फर्स्ट अपीयरिंग होगा, आप तो आप ये वीडियो पूरा एकदम लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि अगर आपको एग्ज़ाम उस दिन जो t 2 का होगा उसमें किस तरह का एग्ज़ाम पेपर होगा ये अगर आपको अभी से थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा तो क्या होगा कि एग्ज़ाम हॉल में आपका जो आंसर क्वालिटी होगा थोड़ा सा बढ़िया भी होगा, प्लस आप बहुत ही कंफर्टेबल और कॉन्फिडेंट फील करेंगे। और मैं अपने बारे में थोड़ा सा शेयर कर देता हूँ। ib seccurityassistant 2018 बैच का मैं था, वहाँ इंटरव्यू तक मैं गया था। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर वहाँ कैसा होगा। तो फर्स्ट में आपको वहाँ दो स्टेटमेंट्स होंगे, मतलब ऐसे टाइप का, जहाँ आपको अपने रीजनल लैंग्वेज पे ट्रांसलेट करना है, और एक आपका जो रीजनल लैंग्वेज होगा वो होगा उसको आपको इंग्लिश पे ट्रांसलेट करना है। बस यही दो होगा और उसी को आपको लिखना है। जैसे कि आपका अगर रीजनल लैंग्वेज हिंदी है तो हिंदी में एक स्टेटमेंट हो गया, उस हिंदी स्टेटमेंट को आपको ट्रांसलेट कर देना है इंग्लिश पे। जैसे कि आप स्क्रीन पे अभी देख रहे हैं कुछ इस तरह से होगा। ये तो एक किताब का है, लेकिन आपके पास में आ, कुछ दूसरा चीज़ उन लोग दे सकते हैं, जैसे कि कोई एडिटोरियल हो गया, कोई ओपिनियन हो गया, इस तरह का मतलब एक स्टेटमेंट आपको दिया जाएगा। करीब दो एक सौ अस्सी या नब्बे, मतलब दो सौ लमसम वर्ड्स के होते हैं वो, और उसको आपको सिंपली इंग्लिश पे ट्रांसलेट कर, कर देना है। और किस पे ट्रांसलेट होगा वो जो आपका जो रीजनल लैंग्वेज होगा क्वेश्चन उसी पे सेट होगा। और एक, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जब को जब भी आपको वो क्वेश्चन पेपर मिले तो सबसे पहले उसके ऊपर में जो दिए हुए इंस्ट्रक्शन को अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इंस्ट्रक्शन पे सारे कुछ आपको दिया हुआ है कि कौन सा, अ, कौन सा क्वेश्चन को कैसा ट्रांसलेट करना है, वो टोटल चीज़ आपको दिया हुआ है। और एक बार आप देख लीजिएगा कि वो पेपर आपका जो रीजनल लैंग्वेज है वो है कि नहीं है। उसके बाद क्या होगा कि आपको एक इंग्लिश, अ, एक लाइंस दिया जाएगा, मतलब ऐसे टाइप का दिया जाएगा, सेम हिंदी की तरह, लेकिन वो इंग्लिश पे होगा, और आपने जो रीजनल लैंग्वेज सेलेक्ट करी है उसमें आपको ट्रांसलेट कर, कर देना। बस इतना ही आपको उस दिन t 2 पे करना है, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है।
अब बात करते हैं कि हम लोग इसको प्रैक्टिस कहाँ से करें। तो प्रैक्टिस के लिए जो सिंपल रूल है, आप न्यूज़पेपर उठाइए, उसका एडिटोरियल या ओपिनियन सेक्शन लीजिए और उसी को ट्रांसलेट करने के लिए बैठ जाइए। इससे, इससे अच्छा ऑप्शन आपके पास बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आपको मैं थोड़ा सा इसका हिस्ट्री शेयर करना चाहता हूँ। आईबी में एज ए सिक्योरिटी असिस्टेंट आप जॉब करेंगे तो आपका काम क्या होगा कि आप A C I O two plus J I O को असिस्ट करेंगे। तो अगर आप उन दोनों को असिस्ट कर रहे हैं तो कोई भी इंफॉर्मेशन आपको आ रही है उस लोकल लैंग्वेज से, उस, उस लोकल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करके आपको इंग्लिश पे देना है, उन-, आपके जो सर होंगे उनको आपको देना होगा।
यही है टी टू एग्ज़ाम का जो असली मकसद यही है। तो आपको समझना होगा कि ये एग्ज़ाम का इंटेंशन क्या है। तो इस एग्ज़ाम का इंटेंशन ये है कि आपको वो चेक करना चाहता है कि आप उस लैंग्वेज में कंफर्टेबल है कि नहीं है। आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। और मेरी और भी प्लेलिस्ट है specially I B security assistant से रिलेटेड, वो मैंने बना के रख दी है और डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहाँ मैंने इंटरव्यू में मैंने क्या क्या गलती करी थी वो सब सारी चीज़ मैंने शेयर करी है। आप लोग उसको एक बार देख लीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा और, और इससे कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा हो जाती है। और फ्रेंड्स, आप सबको ऑल द बेस्ट और अच्छी तरीके से आप एग्ज़ाम दीजिए, इंटरव्यू भी अच्छी तरह से भी आप लोग करना। और उसके बाद अगर आप एलिजिबल हैं तो जे आई ओ का भी आप फिलअप कर सकते हैं। और आई बी में आप लोग और इंटरेस्टेड हैं तो अभी आने वाले टाइम में ए सी आई ओ टू का भी वैकेंसी आ जाएगी, तो आप लोग अपने स्टडीज़ पे लगे रहिएगा। और फ्रेंड्स, आपको अपने आप पे यकीन रखना होगा। अगर आईबी में आप लोग काम करना चाहते हैं, आपने सोच लिया तो काम करना है, तो अगर इसमें नहीं है तो जे आई ओ है, जे आई ओ नहीं है तो ए सी आई ओ टू तो एटलीस्ट आपके पास है ही है। जय हिंद, जय भारत।